इस एपिसोड में हम आपको दिखाएंगे दिल्ले में स्थित एक ऐसा धोबी घाट जो कि अंग्रेजों के जमाने का बना हुआ है हमारा घाट 1932 से बना हुआ यह अंग्रेजों का टाइम का घाट है जब हमारी आजादिनी उससे पहले का घाट है और आज हम भी कर रहे हैं हमारे दादा परदादा करके छोड़ेंगे और हमारा कपड़ा होटल रेस्टोरेंट और हस्कतालों से भी आता है यहां धुलता है यहां पर कपड़े ग्रहापों से लाए जाते हैं और उनको अनेक विद्यों से धोई जाते हैं हम आपको बताएंगे कि पहले जमाने में कैसे कपड़े धो जाते हैं और नए जमाने में कैसे धो जाते हैं कपड़े धोने का पुराना तरीका पैरों के द्वारा और कपड़े को पीट पीट कर धो जाते थे हाथों के द्वारा यह है नया तरीका नय जमाने में ज्यादा तर मसने करणों का इप्योग होता है जिससे ज्यादा कपड़े धूरते हैं कि कर करेंजर सोम नहीं जचिते हैं करेंजरन करिस झाल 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 धूप में अच्छी तरह सुखने के बाद इन कपड़ों को प्रेस के लिए ले जाया जाता है कपड़ों को अच्छी तरह प्रेस किया जाता है प्रेस होने के बाद इन कपड़ों को वापस मोटरे में बांध कर उन गहां को लोटाया जाता है जिनसे यह कपड़ा लिया गया था कर दो प्रेस कि अच्छी प्रेस कि प्रेस कि अच्छी तरह जाता है झाल